हलो एवरिवन, आज हम बनाएंगे ये सूजी का नाश्टा जिसे बनाने में बहुत कम समय लगता है और इसे बनाने के लिए हम केवल एक चमज ओयल का इस्तिमाल करेंगे सबसे पहले हम सूजी के बॉल्स बनाएंगे और फिर स्पाइसी सॉस तयार करके उसमें डालेंगे एक कडाई में तेर कटोरी पानी डाले और उसे उबलने के लिए रखें अब इसमें मिला दे एक चमज नमक और उबाल आने पर इसमें डाले एक कटोरी सूजी और लगातार चलाते हुए इसको थोड़े देर पकाएं आप ध्यान रखें कि इसमें बिल्कुल भी गांठी नहीं पड़े इसको तब तक पकाएं जब तक ये इस तरह से तले से चूटने ना लगे तो अब ये बहुत अच्छे से पक चुका है और ये इस तरह से फोल्ड भी हो रहा है अब हम इसे निकाल लेते हैं और हलका से ठंडा कर लेते हैं जब ये थोड़ा से ठंडा हो जाए तो इसकी छोटे बॉल्स बना के तयार कर लें तो इस तरह से मैंने सभी बॉल्स बना के तयार कर लिए हैं अब इसकी सौस तयार कर लेते हैं कड़ाई में डालेंगे एक चमज देल, एक चमज बारीक कटाल है सुन ayrot, एक चमज अत्रप बारीक कटा हुआ, एक चमज हरी मिच बारीक कटी हुई सबी चीजों को थोड़ी देर के लिए इस तरह से सेखें अब इसमें डालेंगे प्याज, आदी कटोरी, गाजर, आदी कटोरी, आदी कटोरी, शिमला मिल्च अब चलाते वे इसको 2-3 मिर्ट तक पकाएंगे अगर आपको मारा इस वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अब इसमें आदी चमच काली मिश पाउडर डाल देते हैं और आदी चमच नमक चिली फ्लेक्स आप अपने चॉइस से डाले, मैं यहाँ पर एक चोथा ही चमच डाल रही हूँ लगातार चलाएं और ध्यान रखी की सबजियां ओबर कुपना हूँ अब इसमें डाल देते हैं टमैटो केचप, दो बड़ी चमच एक चमच विनेगर और एक चमच सोया सॉस इन सभी चीजों का फ्लेवर बिलकुल मंचूरियन सॉस की तरह आता है लेकिन इसमें हम कॉन फ्लूर या मैदा का इस्तिमाल नहीं कर रहे हैं अब हम इसमें डाल दे बॉल आने पर इसमें डाल देंगे वह सूजी के बॉस जो हमने बनाएते और इसको बहुत जादेर तक अब नहीं पकाना है नहीं तो जो सॉस है वह बहुत काड़ी हो जाएगी और सूजी जो है वह सारे सॉस को इब्सॉब कर लेगी तो इसको फटा-फट से करमा-गरम सर् करें तो आपने देखा कि यह बनाना बहुत ही आसान है और इसका टेस्ट काफी कुछ वेज मंचुरियन जैसा लगता है क्योंकि सॉस में हमने सारे वही फ्लेवर्स डाले हैं लेकिन यह बहुत ही हेल्दी रेसिपी है इसमें ऑईल भी जादा इस्तमाल नहीं हुआ है और य ऐसी ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपीज की अपडेट आपको मिलती रहे है थैंक यू फो वाचिंग